हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोग का काफ़ी दिन से इंतज़ार था नरोरा के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग, तो आज इस वीडियो में हम बेसिकली नरोरा पावर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसकी जो वैकेंसी आई हुई थी उसके एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कुछ नए अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको यहाँ पे कैसे पंद्रह दिन के अंदर या बीस दिन के अंदर जो है आपको अपना सिलेबस और कैसे जो है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे थोड़ा सा एक आइडिया दूंगा। अभी आपको क्या क्या करना है, इसके बाद एक आने वाले दिनों में एक मैं सेपरेट वीडियो अपलोड करूँगा पर्टिकुलर ट्रेड के लिए, पर्टिकुलर प्लांट ऑपरेटर के लिए, साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए, सबके लिए जो है मैं एक डिटेल वीडियोज़ जो है लाने वाला हूँ। आज या कल में जो है वो वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो बेसिकली पहले हम क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो बता देते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो नरोरा का वैकेंसी निकली हुई थी दो हज़ार अठारह में, जिसका Recruitment नंबर दोस्तों NAPS H R M zero one oblique two thousand eighteen था। इसमें जो है दोस्तों वैकेंसी निकली दो हज़ार ग्यारह अठारह में। तो इसके लिए एक अपडेट आया हुआ है कि आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा पंद्रह फरवरी को। जी हाँ, पंद्रह फरवरी को। तो यहाँ पे पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को जो है इसके एग्जामिनेशन कराने की बात हो रही है। आपका एडमिट कार्ड जो है, अगर आप अपना मेल चेक करोगे तो आपका जो है एडमिट कार्ड आ चुका है। आप अपने मेल चेक करो, देखोगे वहाँ पे NPCIL के रिगार्डिंग जो है दोस्तों मेल आया होगा, तो आपको उस लिंक को क्लिक करना है। देन जैसे आप दोस्तों उस लिंक को क्लिक करेंगे तो वहाँ पे जो है आपके पेपर का लैंग्वेज जो है पूछेगा कि आप जो है पेपर किस लैंग्वेज में देना चाहते हो, हिंदी लैंग्वेज में या फिर इंग्लिश लैंग्वेज में। तो जो भी आपको लैंग्वेज यहाँ पे चाहिए, चाहे इंग्लिश चाहिए तो इंग्लिश को आप क्लिक कीजिए, अगर हिंदी चाहिए तो आप हिंदी को क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों, क्लिक करने के बाद आप जो है आपका जो है एडमिट कार्ड है वो जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे एडमिट कार्ड तो जो है जो है यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। आप जो है देखोगे तो आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है दोस्तों, ये नरोरा के ही प्लांट में ए सी एस स्कूल होता है, एटॉमिक एनर्जी स्कूल होता है। तो उसमें जो है आपका ऑफलाइन पेपर जो है यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा इसके रिगार्डिंग। तो यहाँ पे जो है आपका ऑफलाइन पेपर होगा, यहाँ पे कोई भी इंटरव्यू नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूँ, जैसे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, अभी मैं प्लांट ऑपरेटर के लिए बात कर रहा हूँ, जो cat one sorry cat cat two के लिए वैकेंसी है। तो अगर उसमें अगर आप देखोगे दोस्तों तो वहाँ पे जो है दो स्टेज होगा, स्टेज वन, स्टेज टू। तो स्टेज टू दोस्तों यहाँ पे मेन है। तो स्टेज टू में आपको पढ़ के जाना क्या है उसके रिगार्डिंग हम बात कर लेते हैं प्लांट ऑपरेटर के लिए। अगर आप इसका पेपर चाहते हो तो इसका पेपर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ से नीचे क्लिक करके पेपर डाउनलोड कर सकते हो जो प्रीवियस दूसरे साइट में हुआ था। इसके साथ दोस्तों हमने एक वीडियो भी अपलोड कर रखा है जिसमें हमने प्लांट ऑपरेटर का प्रीवियस का पेपर भी डिस्कस कर रखा है। तो वो पेपर जो है आपको और वो वीडियो जो है आपको देखना है, वो काफ़ी हेल्प करेगा आपको इसके रिगार्डिंग। देन आईटीआई वालों का अगर मैं बात करूं तो आईटीआई के रिगार्डिंग भी एक वीडियो अपलोड है जिसमें हमने इलेक्ट्रीशियन के इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है बता रखा है, तो आप जो उसको प्रीफर कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों ये सब होने के बाद अगर मैं एक बताऊं कि आपको पंद्रह दिन के अंदर कैसे जो है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है, तो उसके लिए आपको ट्वेल्थ की बुक लेनी पड़ेगी। इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों की बुक आप ले लीजिए। तो वहाँ पे जैसे कि मैं बात करूँ, तीन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं, पहला फिजिक्स, दूसरा केमिस्ट्री, तीसरा मैथ्स।
ये तीन सब्जेक्ट आपको पढ़ के जाना है। इसमें बेसिक बेसिक जो चैप्टर है, इनिशियली की जो चैप्टर हैं, जैसे कि अगर मैं दोस्तों बात करूँ केमिस्ट्री का बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, तो इसमें जो है दो पार्ट होगा, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। तो ऑर्गेनिक में आपको स्टार्टिंग के दो चैप्टर पढ़ के जाना है जो हाइड्रोकार्बन्स के होते हैं। तो हाइड्रोकार्बन के स्टार्टिंग के दो चैप्टर जो है आपको पढ़ के जाना है, जिसमें कीटोन, एल्डिहाइड, ये सब चीज़ें हैं, उसमें बेसिक जो होगा हाइड्रोकार्बन का वो पढ़ के जाना है। देन यहाँ पे जो इनऑर्गेनिक वाला पार्ट है उसमें आप जो है पी ब्लॉक के जो ऑक्साइड के फॉर्मेशन है वो देख सकते हो, वो क्योंकि वहाँ पे डायरेक्ट पूछता है, और ऑक्साइड के फॉर्मेशन जो है हाइपो ऑक्साइड वगैरह के उसके ऑक्सीडेशन नंबर, ये सारी चीज़ें पूछती है, तो उसको एक बार देख लेना। देन दोस्तों बहुत लोग नोमेनक्लेचर पे डिपेंड करते हैं कि क्या नोमेनक्लेचर भी पूछेगा केमिस्ट्री में, तो नोमेनक्लेचर जो है सिंपल नोमेनक्लेचर आता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपको कि आपको बेसिक जो है हाइड्रोकार्बन करके जाना है, बाकी डिटेल में ज़्यादा डीप में नहीं जाना है क्योंकि ज़्यादा डीप नहीं पूछता है। तो ये तो हो गई केमिस्ट्री से बातें, बाकी आप जितना ज़्यादा कर सकते हो उतना बेटर है, लेकिन ये ये सारी चीज़ें आपको करके जाना है। देन मैथ्स की बात की जाए दोस्तों, तो मैथ्स में आपको करना क्या है, मैथ्स में जो है आपको इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन और लिमिट, लिमिट के क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं। अगर पहले तो मैं प्रीफर ये कहूँगा कि आप जो है जो वीडियो हमने अपलोड किया है जिसमें हमने पेपर डिस्कस कर रखा है, वो एक बार वो पूरा वीडियो देख लीजिए, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए होंगे उसी प्रकार का जो है आपको यहाँ पे प्रिपरेशन करना है, तो वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और पेपर अगर आप चाहते हो तो लिंक मैंने दे रखा है, क्विक टेक डॉट कॉम पर जाइएगा, वहाँ पे जो है आपको पेपर मिल जाएगा, वहाँ पे आपको हर एक पोस्ट के लिए पेपर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से डायरेक्ट पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप पेपर को देखने के बाद आप एनालिसिस कर सकते हो कि कौन से सब्जेक्ट में पढ़ के जाना है और कौन सब्जेक्ट नहीं छोड़, छोड़ के जाना है। देन दोस्तों यहाँ पे अगर ये तो कुछ टॉपिक्स हो गए दोस्तों जो आपको पढ़ के जाना है, जैसे छोड़ना नहीं है। मैथ्स में दोस्तों आपको इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, लिमिट और इलिप्स, हाइपरबोला और पैराबोला, इनके जो है इक्वेशंस होते हैं वो भी पढ़ के जाना है, इक्वेशन से क्वेश्चन बनता है। देन सर्कल का जो इक्वेशन होता है उसको पढ़ के जाना है। तो कुछ आने वाले दिनों में, अभी आज ही शाम में मैं आपको एक पूरा टॉपिक वाइज जो है पूरा बताऊंगा। ये, ये दोस्तों कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने के लिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, तो आप जो है इसको एज ए एक नया इन्फॉर्मेशन जानने के लिए सोच सकते हैं कि ये वीडियो मैंने अपलोड किया है। बाकी शाम को ही मैं इसका पूरा टॉपिक वाइज जो है बता देता हूँ कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपको पढ़ के जाना है, तो वो टॉपिक वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। अभी आने वाले शाम को ही मैं इसको वीडियो में अपलोड कर दूंगा, जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो मेरा कहना यह है दोस्तों कि सेकंड स्टेज के लिए आप प्रिपरेशन करो, फर्स्ट स्टेज जो है आप निकाल लोगे, सेकंड स्टेज के ही बेसिस पे जो है सिलेक्शन होगा, और जितना ज़्यादा मार्क्स आप दोस्तों यहाँ पे गेन करोगे उतना जल्दी ही आपका सिलेक्शन या फिर उतना सिलेक्शन के जो चांसेस हैं वो बढ़ जाएंगे। तो कोशिश ये करना है कि अगर मान लीजिए दोस्तों अगर 150 मार्क्स का आपका पेपर हो रहा है तो आपको यहाँ पे आपको कोशिश ये करना है कि 145 प्लस लेके आना है, क्योंकि पेपर हो सकता है दोस्तों ईजी आए और पेपर इजी आता भी है, लेकिन कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाती है। तो आपको कोशिश करना है दोस्तों कि 145 प्लस लेके आओ ताकि श्योर सिलेक्शन हो सके। आप कभी कंपटीशन को ये, ये नहीं कह सकते कि अगर हम 145 कैसे ले सकते हैं, आता है मार्क्स आते हैं, बंदों के मार्क्स इतने आते हैं, तो इसलिए आपको 145 प्लस का टारगेट लेके जाना है और कोशिश करना है कि क्वेश्चन जो है आपको टाइम आपको बहुत मिलेगा करने के लिए, टाइम बहुत ज़्यादा मिलता है, तो आप आराम से यहाँ पे कर सकते हो। तो वेट कीजिए, हम शाम को जो है इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वीडियोस अपलोड करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूँ कि मैं आपको यहाँ पे ऑपरेटर के लिए, टेक्नीशियन, इलेक्ट्रीशियन के लिए ऑलरेडी वीडियो अपलोड है। देन बाकी पोस्ट जैसे फिटर के लिए, फिटर के लिए भी वीडियो अपलोड है, इसी में है। देन इलेक्ट्रॉनिक और मशीनिस्ट, और बाकी अगर डिमांड होगी कैंडिडेट की तो हम जो है इसके रिगार्डिंग भी वीडियो बना देंगे। लेकिन आपको ये ऑपरेटर के लिए मैं एक फिर से वीडियो लाऊंगा जो पूरा फ्रेश रहेगा, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी दोस्तों अगर जो साइंटिफिक असिस्टेंट वाले पोस्ट हैं तो फिजिक्स वाले कैंडिडेट, जैसे फिजिक्स का हमारे पास ज़्यादा डिमांड आती है, तो फिजिक्स वाले कैंडिडेट के लिए और मैकेनिकल वाले और इलेक्ट्रॉनिक के, ये दोनों के वीडियो और पीडीएफ जो है हमारे वेबसाइट पर अपलोड है क्विक टेक डी डॉट कॉम, उस पर जाके आप पा सकते हो। हमने जो है बीआरसी के रिगार्डिंग और एनपीसीआई दोनों के रिगार्डिंग जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है डिस्कस कर रखा है, तो वो उनके लिए इंपॉर्टेंट है, उनका पीडीएफ जो है वहाँ पर मिल जाएगा, तो आप जो है वहाँ पे जाके कंसल्ट कर सकते हो। बाकी वीडियो भी आप देख सकते हो चैनल के प्लेलिस्ट में, एग्जामिनेशन पैटर्न के नाम से प्लेलिस्ट होगा, आप जो है उसको फॉलो अप कीजिए, वहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिल जाएगी। तो वेट कीजिए, शाम को जो है हम इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक वाइज जो है वीडियोस अपलोड करने जा रहे हैं। तो यहाँ से हम वीडियो को एंड करते हैं। तो एक बार फिर मैं बता दूँ, आपका एक जो एग्जाम है दोस्तों NAPS H R M zero one oblique two thousand eighteen का इसका एग्ज़ाम है, वो आपका पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को जो है कंडक्ट होगा। और ये इन्फॉर्मेशन आया हुआ है, आप अपना मेल चेक कीजिए, वहाँ से आप जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।